हेलो दोस्तों, gear institute के यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो आज का हमारा टॉपिक है ductility. तो मैं इलास्टिसिटी, प्लास्टिसिटी इस पे भी मैं वीडियो बना चुका हूं। इलास्टिसिटी अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो ऊपर आपको लिंक दे रहा हूं, वहां पे आप क्लिक करके देख सकते हैं। तो ductility kya hai, इसकी हम डेफिनेशन पहले समझ लें। It is a property of material. तो ये क्या है, प्रॉपर्टी है मटेरियल की, बाय वर्च्यू ऑफ विच, जिसके कारण it can be stretched into wire. तो मटेरियल को हम वायर बना सकते हैं, इसका मतलब उसमें ductility है। जो मटेरियल वायर की शेप में बनाए जा सकते हैं, उसको पतला किया जा सकता है। वो जो मटेरियल था वो बहुत मान लो विड्थ वाला था, थिकनेस वाला था, आपने उसको खींच खींच के एक छोटे से होल में से मान लो निकाला और खींच खींच के इसको वायर बना दिया। ऐसी प्रॉपर्टी अगर है तो उस प्रॉपर्टी को हम क्या कहेंगे, ductility. इस प्रॉपर्टी का हमने फायदा उठाया तो हमने सारी जो केबल्स हैं, हमारे पास वायर्स हैं, देखिए इलेक्ट्रिसिटी हम इधर से उधर लेके जाते हैं, हम ट्रांसफर कर रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी कहाँ कहाँ से, देखो तो वो वायर सारी की सारी जो वायर्स हैं वो ductility प्रॉपर्टी की मेहरबानी है। अगर ये मेहरबानी नहीं करेगा, प्रॉपर्टी नहीं होगी, तो हमारे पास वायर्स नहीं बनेंगी। समझ के देखो, ठीक है। तो डक डक की तरह एक लंबी गर्दन, मैं ऐसे मैं बोलूं कि डक जो होती है, ठीक है, उसकी एक लंबी गर्दन है, ऐसे याद कर लो कि ये लंबी गर्दन है उसकी। तो लंबी गर्दन किसने लंबी की, ductility ने। डक की लंबी गर्दन, लंबी के मतलब वायर्स की, की तरह खींची हुई। तो डक की जो लंबी गर्दन है खींची हुई है वो ductility के कारण है। तो रट्टाफिकेशन अगर आपने मारना है तो ये भी रट्टा बन सकता है। तो यहाँ पे वीडियो देखेंगे हम कि ये ductility की एग्जांपल है कि ductility किस तरह से होती है। देखिए ये वायर इसको शेप में कन्वर्ट कर रहा है, वायर बना रहा है। तो ये एक देखिए क्रॉस सेक्शन, छोटा सा क्रॉस सेक्शन है, उसमें से निकाल के वायर बना रहे हैं हम। तो ये जो वायर बनाने का मेथड है, ठीक है, ये प्रॉपर्टी है मटेरियल की, उस प्रॉपर्टी के कारण ही वायर्स बन रही है, ऐसे नहीं बन रही है। तो ये वायर बनाने के लिए ductility प्रॉपर्टी चाहिए। तो अब देखिए difference between elasticity and ductility. एक स्टूडेंट ने मुझे क्वेश्चन किया था कि डिफरेंस क्या है इलास्टिसिटी और ductility में, डिफरेंस क्या है। देखिए आप सिंपल सी लैंग्वेज में समझो इसको। Due to elasticity material comes back to original position. Elasticity में हम क्या करते हैं कि किसी चीज को हम खींचते हैं और ये वापस आ जाता है, है ना, खींचने के बाद ये वापस अपनी जगह पे आ जाता है, जैसे स्प्रिंग, ठीक है, स्प्रिंग ये एग्जांपल है।
इलास्टिसिटी की। Ductility में but due to ductility we can stretch a material, हम उस मटेरियल को खींच सकते हैं, but it will not come back to original position after removal of deforming load. जब हम लोड हटाएंगे तो वापस नहीं आएगा। तो कई बच्चे कहते हैं इलास्टिसिटी में भी तो खींचा जाती है मटेरियल, ductility में भी तो खींचा जाता है, तो डिफरेंस क्या है? ये डिफरेंस है। ये इलास्टिसिटी उसमें प्रॉपर्टी है कि अपनी शेप वापस रीगेन कर लेगा, जैसे खींचेंगे छोड़ेंगे उसके बाद वापस आ जाएगा, ये वापस नहीं आएगा, खींचा जरूर जाएगा, ठीक है। तो ये वही फिर से बात आ गई कि हमारे पास दो रीजन है, ठीक है। हमारे पास इस रीजन में जो होगा इलास्टिक लिमिट तक होगा वो इलास्टिसिटी कहलाएगा, लेकिन प्लास्टिक देखो डिफॉर्मेशन कौन सी हो रही है, प्लास्टिक डिफॉर्मेशन। तो इस रीजन में जो हमारे पास डिफॉर्मेशन होगी वो ductility होगी, उसमें प्रॉपर्टी, इसलिए ऐसा हो रहा है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ आ गई होगी। सिंपल लैंग्वेज में मैंने कोशिश की है। आप बाकी वीडियो देखने के लिए यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो, सर्च बॉक्स में आप जो भी टॉपिक लिखना चाहते हो लिखिए, साथ में gear institute लिख दीजिए। अगर मैंने उस टॉपिक पे वीडियो बनाई है तो आपके सामने आ जाएगी। Thank you, thank you so much. Next video में फिर से मिलेंगे।